नमस्कार मैं हूँ जूली आप इस सब देख रहे हैं The India Talk बिहार सरकार के माधिमिक और उच्च माधिमिक स्कूलों में 30,020 पदों पर सिख्षक नियोजन की प्रक्रिया जारी थी जो की अब ठप हो चुकी है सभी जिलों में इस प्रक्रिया पर रोक लगा दिया गया है नियोजन की सभी प्रक्रिया को पूरी कर लेने का लक्ष रखा गया था लेकिन अब पंचाय चुना की वज़े से ये प्रक्रिया ठप हो गई है करीब करीब सभी जिलों में इस पर रोक लगा दी गई है इसके पीछे दो वज़ा है पहला तो जो कंसल्टेटिव कमिटी बनाए गई थी आनि की परमर्शी समीती उसके सद्धस्य और अध्यक्ष के बीच में ताल्मेल नहीं बन पा रहा था और असहयोग के कारण अब ये प्रक्रिया ठप हो गई है दूसरा वज़ा ये है कि कितने सारे ऐसे पद हैं जो कि इस वक्त खाली हैं जिसकी वज़े से इस प्रक्रिया को आगे नहीं बढ़ाया जा सका दूसर छठे चरण के नियोजन के तहट 94,000 प्रारंबिक सिक्षकों की नियुक्ति को लेकर करीब 1100 नियोजन इकायों में 12,000 रिक्पदों के लिए विभाग को राज निर्वाचन आयोग ने काउंसलिंग की अनुमती नहीं दी है इससे प्रारंबिक नियोजन पहले से ही ठप था अब माधिमिक नियोजन का भी वही हाल है अब 12 दिसंबर को पंचाय चुनाव की प्रक्रिया पूरी होने के बाद ही महीने के तीसरे सप्ता से नियुक्ति की प्रक्रिया जोर पकड़ पाएगी आपको बता दे कि सिक्षा विभाग ने इसे लेकर के पहले ही चिंता जताई थी और इसको लेकर के बकाएदा एक कमिटी का गठन भी किया गया था इस कमिटी को नियोजन के अधिकार भी दिये गये थे लेकिन इसके बावजूद वही हुआ जिसका सिक्षा विभाग को डर था कई D.E.O. ने नियोजन प्रक्रिया को जारी रखने को लेकर के हाथ खड़े कर दिये अब इस पूरे मामले की जानकारी सिक्षा विभाग को दे दी गई है और विभाग के आला अधिकारियों का भी यही कहना है कि पंचायच चुनाओं के खत्म हो जाने के बाद ही इस प्रक्रिया को फिर से शुरू किया जा सकेगा तब तक के लिए ये प्रक्रिया ठप रहेगी सूत्रों की माने तो माधिमिक सिक्षा निदेशाले ने पटना हाई कोट के निर्देश पर 29 जुलाई को जो नियोजन का शिड्यूल जारी किया था वो कई जिलों में शुरुवात से ही प्रभावी नहीं हो पाया है हाला कि इसके बागी कारेकरम पूरे किये गए हैं लेकिन प्रोविजनल मेरिट लिस्ट के निर्मान से ही नियोजन कमेटी की रिकमेंडेशन की जरूरत होती है और इसके अध्यक्ष नगर पंचायत और जिला परीशद में मुखिया और अध्यक्ष हैं पटना समेट कुछ जगों पर अध्यक्ष है ही नहीं वही हाल कुछ पंचायतों में मुखिया का भी है जहां ये है और चुनाओ की प्रक्रिया पूरी हो गई है और जो नीवर्तमान पदधारक चुनाओ हार गए हैं वे प्रोविजनल मेरिट लिस्ट पर हस्ताक्षर नहीं कर रहे हैं जबकि शिड्यूर में इसके लिए 11 अक्टूबर से 3 नौंबर तक की डेट निर्धारित है इसके बाद इस सूची पर आपत्ती मांगनी थी उसमें सुधार किया जाना था लेकिन अब कमिटी के अध्याक्ष और सदस्यों में असहयोग के कारण इस प्रक्रिया पर रोक लगा दी गई है ये प्रक्रिया ठप हो गई है और अब पंचाइट सुनाओं के खत्म हो जाने के बाद ही अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें वीडियो फेस्बुक पेज पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर कर लें धन्यवाद